चीन में एक अहम संवैधानिक संशोधन हुआ है। इसके अंतर्गत चीनी राष्ट्रपति के लिए अधिकतम 2 कार्यकाल की अवधि को समाप्त कर दिया गया है। चीन के शीर्ष नेताओं में एक देंग शियाओपिंग ने चीन में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए अधिकतम 2 कार्यकाल यानी 10 साल तक सत्ता में रहने की सीमा निर्धारित की थी, जिसे अब खत्म कर दिया है। इस संशोधन के बाद Xi Jinping के आजीवन राष्ट्रपति बने रहने का रास्ता साफ हो गया है। हालांकि इन सब के पीछे एक शख्स का दिमाग है जिसने Xi Jinping को आजीवन राष्ट्रपति बना दिया। इन सब के पीछे Wang Huning का दिमाग माना जा रहा है। professor से राजनीतिक शख्सियत बने Wang ने पिछले 2 राष्ट्रपतियों को भी गाइड किया था। Wang ने पूर्व राष्ट्रपति Jiang Zemin के Theory of Three Presidents और Hu Jintao के विकास के वैज्ञानिक सिद्धांत का मसौदा तैयार किया। Wang अब चीन के Amit Shah के रूप में जाने जाते हैं। अखबार के एक लेख में दिल्ली में चीनी अध्ययन संस्थान के जेबिन टी जैकब का कहना है कि Wang Xi Jinping के लिए वो अहमियत रखते हैं जो नरेंद्र मोदी के लिए Amit Shah. जैकब ने लिखा है कि अगर शाह का काम मोदी को चुनावी गणित करने में मदद करना है, तो चुनाव जीतने के लिए रणनीतियों को तैयार करना है, तो Wang का काम है कि वो जिनपिंग के लिए एक बेहतर माहौल तैयार करें जो उन्हें मदद करे। जैकब ने दोनों के बीच एक समानांतर रेखा खींचते हुए लिखा है कि अगर मोदी और शाह एक साथ एक राजनीतिक दल बन गए हैं, अन्यथा धार्मिक उग्रवाद और कारोबारी हितों के साथ नई प्रौद्योगिकियों के आधार पर डिजिटल भारत, स्मार्ट शहरों आधार का विस्तार कर रहे हैं, तो शी और Wang के मातहत कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China में एक समान बदलाव हो रहा है। Team News Now.